मेरे साथ बोलिये बारत मता की क्यूं भई क्या हो गया जाट बेल्ट वालों की आवाज को मोदी जी को तिसरी बार प्रदान मंत्री बनाना है या नहीं बनाना है 400 पार करनी है या नहीं करनी है 14 की 14 सीटों पर सपा का सुपड़ा साप करना है या नहीं करना है तो ऐसी आवाज नहीं चलेगी आवाज मेरी बैट गई है आपकी कहां बैटी है मेरे साथ दोनों हाथ उटाईए सभी लोग अंतेक उटाएं हाथ विजाय के विश्वास की मुट्टी भीचे और प्रचन आवाज से बोलिए बारत मता की बारत मता की आज बाई अप ज्यादा बोल नहीं पाएंगे आवाज बैट गई थोड़ा कम बजना आज जाट बेल्ट में इतनी बड़ी संख्या में आये हुए भारतिय जन्ता पार्टी और लोक दल के सभी समर्थक भाईों बेनों माताओं को प्रणाम करकर मेरी बात की शुरुआत करता हूं सबसे पहले मैं इस भूमी पर आया हूँ जिस भूमी से चोदरी चरण सिंग ने किसानों के लिए देश भर के किसानों के लिए अपनी आवाज बुलन की थी चोदरी चरण सिंग को स्मर्णान जली देकर मेरी बात की मैं शुरुआत करना चाहता हूं यहां के महान स्वातंत्रता सेनानी सुन्दलाल जी हर्दयाल जी विसंबलाल जी सांतिनारायन जी को भी याद करकर मेरी बात की शुरुवात करना चाहता हूँ भाई और बेनो यह जो चुनाव है यह चुनाव मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाने का चुनाव है मुझे बताओ मोदी जी को हम तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाना चाहते है या नहीं चाहते, जोर से बोलो चाहते या नहीं चाहते, मोदी जी ने गरीबों के उठान के लिए, किसानों के उठान के लिए देर सारे काम किये, मोदी जी ने गूड और गन्ने के इस ख्षेत्रक के अंदर गन्ने के लिए राष्ट्रियन निती बना कर डेर सारे बदलाव किये, बाई और बेनो, आप याद करिये, जब कॉंग्रेस की सरकार थी, गन्ने की एफ़ारपी 210 प्रती क्विंटल थी, 210 और आज 340 रुप्या प्रती क्विंटल करने का काम मोदी जी ने किया है, और भुक्तान की जहां तक बात है, 95 से 17 में एवरेज भुक्तान 23,000 करोड होता था, आज 2,50,000 करोड रुप्या गन्ने का भुक्तान करने का काम भारतीय जन्ता पार्टी की सरकार ने किया है, इसके साथ जाथ चिनी मिले बसपा के सासन में 19 चिनी मिले बंदुई, अखिलेश के सासन में 10 मिले बंदुई, और भाजपा के सासन में 20 से अधिक चिनी मिलो को सुरू किया गया, और पांच नहीं चीनी मिले आज नहीं बनाने का काम हुआ है और हमने इथेनोल की पोलिसी लाकर पहले 2014-15 में इथेनोल पेट्रोल में मिलाया नहीं जाता था आज 154 करोड लिटर इथेनोल मिलाया जाता है जिससे घंणा किसान की आएको बढ़ाने का काम हुआ है भाई और बेनो बैट जाओ भैया बैट जाओ कुछ नहीं है बैट जाए जरा बैट जाए सब भाई और बेनो मुझे बताओ एक कस्मीर जो है हमारा है या नहीं है जोर से बोलो कस्मीर हमारा है या नहीं है धारा 370 हटनी चाहिए दी या नहीं हटनी चाहिए दी एक कॉंग्रेस वाले 50-50 साल से धारा 370 को समाल पर बेठे थे मोदी जी ने दूसरी बार जब आपने प्रदानमंत्री बनाया धारा 370 को समाप्ट करकर कश्मीर को भारत के साथ जोडने का काम किया भाय और बेनो नरेंद्र मोदी जी ने कस्मीर में से आतंकवात को समाप्ट करने का काम किया है सर्जिकल स्ट्राइक और एर्श्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में घुश कर आतंकवातियों का सफाया करने का काम नरेंद्रमोदी जी ने किया है भाई और बेनो यह जो गमंडिया गटबंदन है अखिलेस यादव जी की पार्टी कॉंग्रेस पार्टी यह कभी नहीं चाहते थे अयोध्या में राम मंदीर बने मुझे बताओ अयोध्या में राम मंदीर बनना चाहिए था यह नहीं बनना चाहिए था जोड़ चै मुलो बनना चाहिए था एक कॉंग्रेस पार्टी ने सत्र साल जग राम जन्वा भूमी के मुद्दे को अठ़का कर रख लटका कर रख भटका कर रख़ मोदी जी ने केस भी जीता भूमी पुजन भी किया और 22 जन्वरी को रामलल्ला की प्राण प्रतिष्टा भी कर दी मोदी जी ने देश को सुरक्सीत किया है मोदी जी ने देश को सम्रूत किया है मोदी जी ने MSP पर आजादी के पाद सबसे ज्यादा खरीदी करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है भाई और बहनों आज मैं पस्चिमी उत्तरप्रदेश में आया हूँ 2014 में मैं भाजपा का प्रभारी था मैं यह आया था केराना से मुझबपरनगर से सहरानपूर से पलायन चालू हो गया यहाँ पर कोई सुरक्षित नहीं है आपने 2017 में भाजपा की सरकार बनाई योगी सरकार ने यहाँ पर गुन्डों का आतंक बन करकर यहाँ पलायन रोका है और लोगों को सुरक्षित किया है और इसके साथ साथ अब निर्दोस नागरिकों की जगे अब उत्तरप्रदेश से गुन्डे पलायन करने लगे है इस प्रकार की स्थिती उत्तरप्रदेश में बनाने का काम भारतिय जन्ता पार्टी की योगी आदित्यनाज की सरकार ने किया है भाई और बेनों यह चुनाव में जो घमंड या गटबंदन इकटा हुआ है 12 लाग करोड के गपले घोटाले ब्रश्टाचार करने वाले लोग इखटा हुए है मैं आपको बताना चाहता हूँ मोदी जी चोधरी चरण सिंग्जी के गवरव समारों में आए उस दिन उन्होंने ब्रश्टाचारी पचाओ रेली बनाई और वो रेली में ब्रश्टाचारियों को संरक्संड देने की बात करी मैं आज इस मन से समगर उत्तरप्रदेश की जंता को कहना हूँ 2014 में मोदी जीने का था जिनोंने ब्रश्टाचार करा है वो जेल में जाएंगे और 2024 में भी कह रहे है जिसने ब्रश्टाचार किया है वो जेल की सलाखों के पीछे चले जाएंगे मुझे पताओ जिनोंने 12 लाग करोड उपय का फ्रस्टाचार किया उनको जैल में डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए जोर से बोलो डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए भाई और बेनो उनका मकसद परिवार के लोगों को मुख्यमंत्री प्रदान मंत्री बनाना है मोदी जी का मकसद देश के किसान गरीब मजबूत गलित और आदिवासी को मजबूत बना कर अपने पैर पर खड़ा रहना है आज मुझे अंत में इतना बताईए संजीव बालियान को प्रचंद बहुमत से जिताएंगे क्या अरे जोड से बोलो जिताएंगे बालियान आगे आओ आप जरा संजीव बालियान ने मंत्री रहते हुए पस्ची मुत्तप्रदेश के लिए बड़ा काम किया है संजीव बालियान को प्रचंद बहुमत से जिताएंगे चोदा की चोदा सिदे मोदी जी की जोली में डालेंगे मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाएंगे चार सो पार करेंगे